Hello everyone, today we will do paper folding dog. तो ये डॉग बनाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं ए फोर शीट। आप कलर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वाइट पेपर लिया हुआ है ए फोर शीट का। तो आपने इस तरह से इसको फोल्ड करना है और दूसरा भी इस साइड से फोल्ड करना है। आपने बराबर जो है वो फोल्ड कर देना है इस टाइप से और फिर इसको अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर देना है। ये फोल्ड होने के बाद आपने यहाँ से इसको इस तरह से फोल्ड करना है और दूसरे पार्ट को भी इसके साथ मिला के इस तरह से फोल्ड कर देना है। ये फोल्ड होने के बाद आपने इसको इस तरह बाहर की तरफ फोल्ड कर देना है। तो ये हमारे फोर पार्ट में इस तरह से डिवाइड हो जाएगा। अभी हमने डॉग के ईयर बनाने हैं तो हम ब्लैक पेपर का यूज़ कर रहे हैं। इसको हम फोल्ड कर देंगे और इस तरह से एक शेप बना लेंगे और फिर इसको सीज़र के साथ कट कर देंगे। तो ये हमने कट कर दिया है। तो अभी हम फेविकॉल के साथ यहाँ पे स्टिक कर देंगे। तो यहाँ पे हमने डॉग के ईयर जो हैं वो स्टिक कर दिए हैं। अभी हम ब्लैक मार्कर लेंगे, स्केच पेन का भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे हम आइज़ ड्रॉ कर देंगे। और हम अभी डॉग का माउथ जो है वो ड्रॉ कर देंगे। उसके बाद रेड पेपर से हम डॉग की टंग ड्रॉ करेंगे रेड पेपर पे। तो यहाँ पे हमने ये ड्रॉ कर दिए है। अभी हम इसको कट कर लेंगे।
अगर आपके पास रेड पेपर नहीं है तो आप स्केच पेन का भी यूज़ करके ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम टंग को फेविकॉल की हेल्प से स्टिक कर रहे हैं। तो ये डॉग का फेस रेडी है। अभी हम ब्लैक पेपर का यूज़ करके टेल लगाएँगे। तो यहाँ पे ब्लैक पेपर की एक हम स्ट्रिप कट कर लेंगे और डॉग की टेल बना देंगे। तो यहाँ पे हमने फेविकॉल लगा के इसको स्टिक करना है। ये डॉग की हमने टेल बना दी और हमारा डॉग रेडी है। Thank you.